हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? होप कर रहा हूँ सब अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे डाटा ट्रांसफ़र की कि डाटा ट्रांसफ़र कैसे होता है, किस तरह से सेंडर और रिसीवर में डाटा ट्रांसफ़र होता है, किस तरह से हम कनेक्शन को टर्मिनेट करते हैं, ठीक है, और उसके लिए हम लोग FIN STATE और फिन फ्लैग का किस तरह से यूज़ करते हैं। देखिए, कल की वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि कैसे कनेक्शन बनता है। आज की वीडियो में हम लोग कैसे सीखेंगे कैसे डाटा ट्रांसफ़र होता है और फिर कैसे टर्मिनेट होता है, ठीक है, कनेक्शन पूरा उसको टर्मिनेट कैसे किया जाता है। ये हमारा सेंडर था, ये हमारा रिसीवर था। सबसे पहले वो क्या करेगा, रिक्वेस्ट भेजेगा, ठीक है, रिक्वेस्ट भेजी उसने, ये ये हमारा सिंक्रोनाइजेशन नंबर भेजा, फिर सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग, फिर उसका एमएसएस भेजा और फिर डब्ल्यू एस विंडो साइज भेजा। फिर यहाँ पर रिक्वेस्ट का रिस्पॉन्स आया, ठीक है, रिप्लाई आया, ठीक है, जिसमें उसने अपना सीक्वेंस नंबर भेजा रिसीवर ने, ठीक है, और फिर यहाँ पर क्या करा, सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग भेजा वन, ठीक है, ये बताने के लिए मैं रेडी हूँ और आपको सीक्वेंस नंबर पंद्रह सौ देखना है। अब एमएसएस भेजा उसने अपना अपना विंडो साइज भेजा जो कि यहाँ पर सौ है, ठीक है, और यहाँ पर डब्ल्यू एस इसने विंडो साइज भेजा, सॉरी यहाँ एमएसएस भेजा, इसने सौ है और विंडो साइज भेजा पंद्रह हज़ार, ठीक है। फिर यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट भेजी साथ में, क्योंकि जो रिसीव किया इसने सीक्वेंस उसकी एक्नॉलेजमेंट भेजी कि दो सौ एक मैं आप एक्सेप्ट करूँगा, ठीक है, दो सौ तक आ चुका है, और एक्नॉलेजमेंट फ्लैग भेजा उसने वन। इसका वन का मतलब क्या है कि आप एक्नॉलेजमेंट को आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए सेंडर ने क्या करा है, सेंडर ने यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट भेजी है, ठीक है, यहाँ पर उसने सीक्वेंस नंबर भेजा है जो नेक्स्ट सीक्वेंस आएगा, और एक्नॉलेजमेंट भेजी है आपके सीक्वेंस की, सीक्वेंस मतलब रिसीवर की एक्नॉलेजमेंट भेजी है कि हम जो नेक्स्ट एक्सेप्ट एक्सेप्ट में करूँगा डाटा वो पंद्रह सौ एक से आएगा, ठीक है। और यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट भेजी है वन, एक्नॉलेजमेंट फ्लैग भेजा है वन, मतलब एक्नॉलेजमेंट एक्नॉलेजमेंट को आप देखना है आपको, ठीक है। तो ये हमने कल की वीडियो में देख लिया था, ठीक है। इसमें अब हमें क्या करना है, ये देखना है कि किस तरह से डाटा ट्रांसफर होगा, अब कौन भेजेगा डाटा। तो यहाँ पर से मैं क्या कर रहा हूँ, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए अब देखिए इसके होने के बाद, ठीक है, जब कनेक्शन स्टेबलाइज हो जाएगा उसके बाद क्या करेगा, सेंडर भेजेगा डाटा, ठीक है, सेंडर डाटा भेजेगा। तो सबसे पहले वो क्या भेजेगा, सीक्वेंस नंबर भेजेगा। अब सीक्वेंस कौन सा भेजेगा, सीक्वेंस भेजेगा जो मांगा है उसने, ठीक है, जो बताया है उसने कि जब सीक्वेंस आएगा वो कौन सा आएगा, दो सौ एक आएगा। मैंने कल की वीडियो में बताया था आपको, जब जब आपका एक्नॉलेजमेंट फ्लैग वन होता है तो उस टाइम पे कोई भी आपका आपका जो सीक्वेंस होता है वो नहीं खाया जाता, मतलब वो आपका कंज्यूम नहीं होता। तो इसकी वजह से यहाँ पर जो सीक्वेंस आएगा वो दो सौ एक ही आएगा, ठीक है। जब यहाँ पर सिंक्रोनाइजेशन वन था तो ये क्या करता है, एक सीक्वेंस को खा जा रहा था, और जब नेक्स्ट सेंडर उसको भेजा था सीक्वेंस को तो एक बढ़ा के भेजा था, जैसे दो सौ था दो सौ एक भेजेगा, क्योंकि वहाँ सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग वन था। लेकिन एक्नॉलेजमेंट फ्लैग जब वन होता है तो उस केस में यहाँ पर सीक्वेंस जो होता है ना वो आपका नहीं खाया जाता, मतलब वो कंज्यूम नहीं होता। तो जो सीक्वेंस भेजा जाएगा वो दो सौ एक ही भेजा जाएगा। अब जो डाटा भेजा जा रहा है वो दो सौ एक के सीक्वेंस से भेजा जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर हमारा एमएसएस कितना डिसाइड होगा, यहाँ पर तीन सौ है और यहाँ पर सौ है, मतलब सेंड और रिसीवर का, तो मिनिमम डिसाइड होता है, तो यहाँ पर सौ होगा एमएसएस। मतलब यहाँ पर जो डाटा भेजा जाएगा उसमें पहली जो बाइट होगी वो कौन सी होगी, 201 की होगी, और यहाँ पर टोटल कितना बाइट का डाटा भेजा जाएगा, 100 बाइट का डाटा भेजा जाएगा, ठीक है। और इसके साथ सीक्वेंस नंबर के साथ क्या भेजा जाएगा, एक्नॉलेजमेंट। अब आप बोलेंगे एक्नॉलेजमेंट तो एक बार भेज दी, दोबारा क्यों भेज रहे हैं, क्या पता ये लॉस्ट हो जाए, ठीक है, ये लॉस्ट हो जाएगी तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, अब इसका जो हमने एक्नॉलेजमेंट भेजा इसका तो कोई रिस्पॉन्स नहीं आया ना, ठीक है, तो यहाँ पर हमें पता नहीं चलेगा हमारी एक्नॉलेजमेंट गई नहीं नहीं गई, तो हम लोग क्या करते हैं, हर बार जितनी बार डाटा भेजते हैं उतनी बार एक्नॉलेजमेंट भेजते हैं, ठीक है। उससे फ़ायदा क्या होता है कि अगर कहीं पर भी हमारी एक्नॉलेजमेंट लॉस हो गई, ठीक है, कोई भी हमने प्योर एक्नॉलेजमेंट भेजी जहाँ पर सिर्फ हम एक्नॉलेजमेंट भेज रहे हैं, वो अगर वो लॉस्ट हो गई तो नेक्स्ट डाटा में हम उसको एक्नॉलेजमेंट कर देंगे, उसका एक्नॉलेजमेंट दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या कहा कि एक्नॉलेजमेंट हर बार आपकी जाएगी, ठीक है, चाहे आपने पहले ही एक्नॉलेजमेंट क्यों ना भेज दी हो, दोबारा से उसको एक्नॉलेजमेंट आप भेज दीजिए, क्योंकि हो सकता है कि आपका डाटा लॉस हो चुका हो, मतलब जो पैकेट आपने भेजा एक्नॉलेजमेंट भेजी वो लॉस हो चुका हो, तो इस वजह से क्या होता है हर बार एक्नॉलेजमेंट हमें भेजनी पड़ती है, ठीक है। और नुकसान भी कुछ नहीं है क्योंकि हमारे पास है तो सही बिट, तो उसका यूटिलाइज कर लेते हैं, ठीक है, तो उसका यूटिलाइज कर लेंगे तो हम आराम से भेज पाएंगे। तो यहाँ पर कहेंगे एक्नॉलेजमेंट ए सी के फ्लैग में कर दूंगा वन, ठीक है। अब यहाँ पर सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग वन नहीं होगी क्योंकि कनेक्शन बन चुका है, एक बार कनेक्शन बन गया तो अब विंडो साइज भेजने की कोई जरूरत नहीं है, और आपको विंडो साइज तो भेजा जाएगा, एमएसएस नहीं भेजा जाएगा, ठीक है, एमएसएस हो गया डिसाइड, ठीक है। अब एक्नॉलेजमेंट मैंने भेज दी, तो एक्नॉलेजमेंट के साथ अब मैं क्या करूँगा, ये बताया कि एक्नॉलेजमेंट मैंने फ्लैग मैंने वन करा तो एक्नॉलेजमेंट सीक्वेंस भेजनी पड़ेगी, मतलब एक्नॉलेजमेंट नंबर मुझे भेजना पड़ेगा, ठीक है, कि कौन से सीक्वेंस में नेक्स्ट एक्सेप्ट करूँगा। तो यहाँ पर देखिए सेंडर ने जब भेजा तो पंद्रह सौ भेजा था, ठीक है, पंद्रह सौ भेजा था। तो यहाँ से हमने एक्नॉलेजमेंट क्या भेजा, यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर है, ठीक है, ये इसको मुझे छोटे या कैपिटल में लिखना पड़ेगा तब वरना आपको कन्फ्यूजन हो जाएगी, नहीं तो इसको मैं छोटे में लिख देता हूँ, ठीक है, ये एक्नॉलेजमेंट नंबर को छोटे में लिखता हूँ एसी के, और एसी के मतलब यहाँ पर कैपिटल में हो गया, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, एसी के क्या हो जाएगा वन, ये फ्लैग है आपका वन, और यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर मैंने भेजा, एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या आएगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर आ जाएगा आपका पंद्रह सौ, एसी के छोटे में, ठीक है, पंद्रह सौ एक, ठीक हो गया। अब देखिए क्या होगा, अब यहाँ पर से सेंडर क्या करेगा, सेंड करेगा, इसको एक्नॉलेजमेंट मिल गई, सीक्वेंस नंबर उसने देख लिया, एक्नॉलेजमेंट भेजेगा इसको। अब तो देखिए सबसे पहले सीक्वेंस क्या भेजेगा, सीक्वेंस क्या भेजना चाहिए इसको, इसने बोला था कि पंद्रह सौ एक चाहिए, तो यहाँ पर ये पंद्रह सौ एक ही भेजेगा, ठीक है। साथ में ये जो डाटा इसने रिसीव किया है इसके एक्नॉलेजमेंट भी भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट फ्लैग भेजेगा वन, और एसी के क्या भेजेगा, ठीक है, एक्नॉलेजमेंट किसकी भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट मतलब अभी नेक्स्ट कौन सा एक्सेप्ट करना चाहता है उसके एक्नॉलेजमेंट भेजेगा। तो यहाँ पर आप देखिए कि दो सौ एक तो इसका सीक्वेंस स्टार्ट हो रहा था, ठीक है, सौ इसका साइज ही है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तीन सौ इसकी एंडिंग बाइट होगी, ठीक है। और यहाँ पर ये किसको मांगेगा, तीन सौ एक को मांगेगा, किसको मांगेगा, तीन सौ एक को मांगेगा, ठीक है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसने एक्नॉलेजमेंट भेज दी, अब दोबारा से जो हमारा सेंडर होगा वो सीक्वेंस भेजेगा। तो सबसे पहले सीक्वेंस किसको भेजेगा, देखिए पंद्रह सौ एक इसने रिसीव कर लिया, मतलब यहाँ पर रिसीवर ने पहला जो बाइट था उसका सीक्वेंस नंबर था पंद्रह सौ एक, ठीक है। और यहाँ पर एम एस एस कितना है, हंड्रेड है, तो यहाँ कितना हो जाएगा ये सोलह सौ। तो ये कितने की एक्नॉलेजमेंट भेजेगा, सोलह सौ एक की। तो पहले यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट भेज देता हूँ मैं, एक्नॉलेजमेंट भेज दी मैंने सोलह सौ एक की, ठीक है, सोलह सौ एक की एक्नॉलेजमेंट भेज दी। और यहाँ पर सीक्वेंस नंबर क्या भेजेगा सेंडर, सेंडर ने देखिए यहाँ पर सेंडर कौन सा भेजेगा, तीन सौ एक भेजेगा, क्योंकि एक्नॉलेजमेंट कितने की मांगी है, तीन सौ एक की मांगी है, तीन सौ एक भेजेगा ये, ठीक है। और ए सी का कितना हो जाएगा यहाँ पर वन हो जाएगा। इसी तरह से दोबारा से ये भेजेगा, ठीक है, इसमें ये सीक्वेंस क्या भेजेगा यहाँ पर सोलह सौ एक, ठीक है, और साथ में एक्नॉलेजमेंट ए सी के वन, ठीक है। और यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर देखिए इसने रिसीव क्या किया डाटा तीन सौ एक वाला किया, तीन सौ एक से तीन सौ एक से कितना तक होगा, चार सौ, चार सौ तक होगा, तीन सौ एक से चार सौ तक होगा, ठीक है। जो डाटा आया उसमें जो सीक्वेंस होगा तीन सौ एक से चार सौ तक होगा, तो एक्नॉलेजमेंट किसकी मांगेगा, चार सौ एक की मांगेगा, ठीक है। और फिर से यहाँ पर से यहाँ पर सेंडर क्या भेजेगा, अपनी एक्नॉलेजमेंट और सीक्वेंस नंबर भेजेगा, ठीक है। ठीक है, ये चीज़ चलिए समझ गए हम कि किस तरह से डाटा ट्रांसफर हो रहा है। अब मान लीजिए कि अब क्या करना है, इसको टर्मिनेट करना है, ठीक है, टर्मिनेट करना है, अपना कनेक्शन तोड़ना है। तो उस केस में यहाँ पर फिन फ्लैग का यूज होता है। अब देखिए फिन फ्लैग क्या होता है, देखिए fin flag in a TCP header is used to indicate the end of the data transmission. Data transmission जब एंड करना होता है तब हम इसको यूज करते हैं, इसको सेंड करते हैं टू द रिसीवर, ठीक है, जो सेंडर भेजेगा रिसीवर उसको एक्सेप्ट करेगा और रिसीवर भी भेज सकता है क्योंकि उसको भी कनेक्शन टर्मिनेट करना है तो वो भी भेजेगा। तो यहाँ पर स्टार्टिंग देखिए कैसे होती है, देखिए यहाँ पर जो फिन फ्लैग होता है उसको हम लोग सेट कर देते हैं वन में, टीसीपी हेडर में, टू सिग्नल Termination. देखिए सिग्नल को टर्मिनेट करना होता है तब हम इसको भेजते हैं। देखिए इनिशियली कनेक्शन Termination में क्या होता है कि हम लोग फ्लैग को वन भेज देते हैं, ठीक है। This segment also include sequence number, यहाँ पर सीक्वेंस नंबर भी जाता है आपका, सीक्वेंस नंबर के साथ फिन को भेज देते हैं हम। फिर उसके बाद एक स्टेट आती है फिन वन वेट, इसमें क्या होता है जो आपका सेंडर है, ठीक है, वो वेट करता है कि उसको एक्नॉलेजमेंट मिलेगी, तो वो कौन सी स्टेट में चले जाता है, फिन वेट वन में चले जाता है, ठीक है। एक्नॉलेजमेंट जब उसको मिल गई, एक्नॉलेजमेंट ऑफ फिन उसको मिल गई, तो receiver receive the fin segment, उसको फिन सेगमेंट मिल गया रिसीवर को। अब वो क्या करेगा, एक्नॉलेजमेंट सेंड करेगा बैक टू द क्लाइंट, जिस क्लाइंट ने फिन जनरेट किया है उसको एक्नॉलेजमेंट भेजेगा। और acknowledgement include the next sequence number which acknowledge the receipt of fin fin segment. तो इसमें क्या होता है, जो रिसीवर होता है वो क्या करेगा, अपना सीक्वेंस नंबर ही भेजेगा, क्योंकि देखिए कनेक्शन अभी किसने तोड़ा है, ए ने भेजा फिन किसको, ए ने फिन भेजा किसको, बी को, ठीक है, ए ने फिन भेजा बी को। तो इस केस में ए बोल रहा है कि मैं कनेक्शन लॉस करना चाहता हूँ, लेकिन बी थोड़ा बोल रहा है ऐसा, तो बी भी डाटा भेज सकता है। तो वो बताएगा कि अगर मैं डाटा भेजूंगा तो इस सीक्वेंस से मेरा डाटा आएगा, ठीक है। फिर होता है fin wait two, once a client receive the acknowledgement, receiver जो आपका सेंड, जो आपका सेंडर था, ठीक है, जो क्लाइंट था, उसने एक्नॉलेजमेंट अगर रिसीव कर ली, ठीक है, फिन की एक्नॉलेजमेंट, तो वो फिन स्टेट टू में चले जाता है। अब वो वेट करता है किस चीज़ का, फिन सेगमेंट का, किसके, रिसीवर के, जो रिसीवर था हमारा, ठीक है, जो सर्वर था, उसके फिन फिन सेगमेंट का वेट करता है, ठीक है। Server fin when server is ready to close, जब आपका जो रिसीवर है वो भी क्लोज करने के लिए रेडी है, तब वो क्या करेगा, फिन सेगमेंट को सेंड करेगा। चलिए अब ये देख लेते हैं कि अगर कनेक्शन टर्मिनेट होगा तो किस तरीके से टर्मिनेट होगा, ठीक है। उससे पहले मैं ये बता दूं कि अगर प्योर एक्नॉलेजमेंट भेजता है ये, ठीक है, तो उस केस में क्या होता है। तो यहाँ पर कुछ केस और कवर करने रह गए तो वो बता देता हूँ आपको। यहाँ पर सेंडर है और यहाँ पर ये रिसीवर है, ठीक है, सेंडर आपका रिसीवर हो गया, ठीक हो गया। अब देखिए यही डाटा चल रहा है आगे, ठीक है। अब यहाँ पर से क्या हुआ, इसने एक्नॉलेजमेंट भेज दी, यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट सीक्वेंस नंबर अपना भेज दिया, ठीक है। तो ये क्या करेगा, अब यहाँ पर रिक्वेस्ट भेज रहा है, अब इसका डाटा नहीं है भेजने के लिए कुछ, ये कह रहा है सिंपल प्योर एक्नॉलेजमेंट भेज रहा है, ठीक है। क्यों नहीं है डाटा, क्योंकि अभी तक एप्लीकेशन लेयर से हमारे पास डाटा आया नहीं है, तो वो वेट नहीं कर रहा है, ठीक है। एप्लीकेशन लेयर से आया नहीं है तो क्या करेगा, वेट करेगा जब तक जब तक बफर ना भर जाए, मतलब जो आपका सेगमेंट ना बन जाए पूरा, तब तक उसका वेट करेगा सेगमेंट भरने का। लेकिन अगर हमारा एप्लीकेशन से डाटा आता ही नहीं है तो वो ज़्यादा वेट नहीं कराएगा रिसीवर को, ठीक है, रिसीवर को वेट नहीं करा पाएगा, वरना रिसीवर सोचेगा कि मेरा जो पैकेट है वो सेंड ही नहीं हुआ, उसकी एक्नॉलेजमेंट ही नहीं आई आ रखी है अभी तक, तो वो क्या करेगा, दोबारा भेज देगा। तो इससे बड़े वो क्या करेगा, कुछ टाइम तक वेट करेगा और फिर इसको भेज देगा एक्नॉलेजमेंट को। तो यहाँ पर से मैं मान के चल रहा हूँ कि अभी ये क्या कर रहा है, प्योर एक्नॉलेजमेंट भेज रहा है, मतलब किसी भी तरह का डाटा नहीं है, सिर्फ प्योर एक्नॉलेजमेंट भेज रहा है। तो प्योर एक्नॉलेजमेंट क्या होगा, सबसे पहले वो भेजेगा सीक्वेंस, ये बताने के लिए नेक्स्ट जो सीक्वेंस आएगा वो किसका आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आएगा, 401 आएगा, ठीक है, 301 तक चले गया था, ठीक है। तो अभी क्या भेजेगा, 401 भेजेगा, और जो मांगने वाला है वो भी 401 ही मांग रहा है, ठीक है। और उसके साथ एसी के भेजेगा एक्नॉलेजमेंट फ्लैग 1 और एसी के भेजेगा, ठीक है, एक्नॉलेजमेंट नंबर। अब एक्नॉलेजमेंट नंबर किस चीज़ का भेजेगा, नो नेक्स्ट रिसीव करना है, ठीक है। सीक्वेंस नंबर 601 आ गया था, मतलब 1701 आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है जो है वो है प्योर, प्योर एक्नॉलेजमेंट, ठीक है, प्योर एक्नॉलेजमेंट है। वैसे दिखने में फर्क नहीं चल रहा होगा कौन सा प्योर है कौन सा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर डाटा हम लोग दिखा नहीं रहे, मेंशन नहीं कर रहे, लेकिन यहाँ पर इस तरीके से प्योर एक्नॉलेजमेंट भेजता है। अगर प्योर एक्नॉलेजमेंट भेज दी तो उसके बाद रिसीवर क्या भेजेगा, रिसीवर अपना डाटा भेजेगा। रिसीवर को डाटा भेजना है तो रिसीवर किस तरह से सीक्वेंस नंबर बताएगा, सीक्वेंस नंबर कौन सा बताएगा, 1701, ठीक है, एक्नॉलेजमेंट कर देगा वो 1, ठीक है। और यहाँ पर ए सी के 1 करेगा और एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या रखेगा, ए सी के वन, ए सी के वन रखेगा चार सौ, चार सौ एक। चार सौ एक क्यों मांग रहा है, ठीक है, 402 क्यों नहीं मांग रहा और 501 क्यों नहीं मांग रहा, क्योंकि देखिए डाटा तो हमने कुछ भेजा नहीं है, ठीक है, तो सीक्वेंस गया नहीं होगा, जिसमें सिर्फ ये बताया है कि जो नेक्स्ट सीक्वेंस आएगा वो 401 आएगा, ठीक है। तो ये मांग भी 401 ही रहा है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि एसी के फ्लैग कोई भी सीक्वेंस नंबर नहीं खाता, ठीक है, कंज्यूम नहीं करता। कौन सा करता है, सिर्फ सिंक्रोनाइजेशन और आपका Termination में फिन जो फ्लैग होता है वो आपका सीक्वेंस नंबर खाता है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ गए कि अगर प्योर एक्नॉलेजमेंट जाती है तो ये जो डाटा भेजेगा यहाँ से उसका सीक्वेंस नंबर कितना होगा, 1701, एक्नॉलेजमेंट कितनी होगी 1, और एसी के नंबर क्या होगा 401 ही होगा, सेम सेम होगा, ठीक है।
ये चीज़ का आप ध्यान रखेंगे, ठीक हो गया। अब देखिए इसके बाद जो ये डाटा भेजेगा तो उसमें कौन सा सीक्वेंस नंबर जाएगा, उसमें कौन सा सीक्वेंस जाएगा, उसमें जाएगा 401 ही सीक्वेंस जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये मांगी 401 रहा है तो ये भेजेगा भी 401, ठीक है। और फिर एक्नॉलेजमेंट भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट एसी के फ्लैग 1, और एक्नॉलेजमेंट कितनी भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर कितना भेजेगा, देखिए इसने भेजा 1701, तो अब एक नेक्स्ट कितना चाहिए 1801, क्योंकि 100 का था ना हमारा एमएसएस, तो यहाँ पर 1801 भेजेगा, ठीक है। तो ये तो हमारा कनेक्शन के लिए हो गया। अब मैं कहता हूँ Termination दिखाता हूँ आपको कि Termination कैसे होगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा मूव कर लेता हूँ मैं, इसको कॉपी कर लीजिए क्योंकि इसकी पीडीएफ भी दे दूंगा वैसे मैं, ठीक है। फिर अगर नहीं मिल पाती तो फिर भी नोट कर लीजिएगा, क्योंकि अपनी राइटिंग में उतारना सही रहता है, शॉर्ट नोट बनाना वो सही रहता है, अपनी राइटिंग में आप उतार सकते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पर सेंडर और यहाँ पर रिसीवर, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होने वाला है, Termination होने वाला है। Termination होगा तो देखिए सबसे पहले क्या होगा, यही चीज़ भेज रहा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ यहाँ पर मैं रिपीट कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं Termination के लिए बोल दे रहा हूँ कि अब मुझे टर्मिनेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, फिन भेज दूंगा, फिन भेजूंगा 1। फिन 1 का मतलब क्या है कि अब मुझे क्या करना है, टर्मिनेट करना है, ठीक हो गया। तो यहाँ से इसको हटा दे। तो अब ये क्या करेगा, अगर टर्मिनेट करना है तो ये क्या करेगा, रिसीव, रिसीवर जो होगा वो क्या करेगा, इसका एक्नॉलेजमेंट भेजेगा, क्योंकि यहाँ पर फिन जब इसने भेज दिया तो क्या करेगा, एक्नॉलेजमेंट भेजेगा। और इस केस में दो केस ले रहा हूँ मैं, एक ऐसा जिसमें रिसीवर कनेक्शन को अपना यहाँ से टर्मिनेट नहीं कर रहा है, यहाँ पर सिर्फ अभी सेंडर टर्मिनेट करा और रिसीवर टर्मिनेट नहीं करना चाहता, तो किस तरह का डाटा भेजेगा, और अगर टर्मिनेट करता है तो किस तरह का डाटा भेजेगा। तो दो नो ही मैं एग्जाम्पल एग्जाम्पल ले रहा हूँ। सबसे पहले भेजेगा सीक्वेंस, सीक्वेंस की, क्योंकि इसकी साइड से तो टर्मिनेट नहीं हुआ है तो सीक्वेंस कौन सा भेजेगा। अब कौन सा आएगा नेक्स्ट डाटा, 1801 वाला, ठीक है, क्योंकि इसकी साइड से टर्मिनेट नहीं हुआ है। और यहाँ पर ये दे देगा ए सी के, ए सी के फ्लैग हो जाएगा 1, और एक्नॉलेजमेंट किसकी आएगी, एक्नॉलेजमेंट आ जाएगी किसकी, 401 की। और यहाँ पर फिन 1 है, फिन 1 है, फिन 1 क्या करता है, कंज्यूम कर लेता है एक आपका सीक्वेंस नंबर को। तो ये एक्नॉलेजमेंट किसकी मांगेगा, 402 की मांगेगा। एक्नॉलेजमेंट किसकी भेजेगा, 402 की भेजेगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसके साथ ही क्या कर रहा है, अभी तो अपना फिन नहीं भेजेगा, क्यों नहीं भेजेगा, क्योंकि इसको टर्मिनेट नहीं करना है, तो इतना ही भेजेगा। अगर इसको टर्मिनेट करना होता तो क्या करता, यही सब चीज़ें भेजता, सीक्वेंस 1801 और ए सी के आपका 1 और ए सी के हो जाता 402, और यहाँ पर फिन भेज देता ये 1, फिन 1 भेज देता, ठीक है। अब देखिए अब डाटा Termination हो चुका है, टर्मिनेट हो चुका है। तो इस केस में क्या होगा, सेंडर अब ये बताएगा कि मैंने अब क्या कर लिया है, एक्नॉलेजमेंट तुम्हारा दे रहा हूँ मैं, मेरे को पता लगेगा कि तुम भी टर्मिनेट करना चाहते हो, मेरा तो तुमने एक्नॉलेजमेंट दे ही दिया, ठीक है। तो अब ये क्या करेगा, ये बताएगा जो सीक्वेंस नंबर आएगा, नेक्स्ट सीक्वेंस नंबर कौन सा आएगा। देखिए इसने मांगा था कितना, 402, तो यहाँ पर इसको 402 ही मिलेगा सीक्वेंस नंबर, ठीक है। उसके साथ भेजेगा ए सी के, ए सी के वन एक्नॉलेजमेंट, और यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट कौन सी आएगी बताइए। यहाँ पर देखिए फिन वन भेजा है इसने 1801 में, ठीक है, फिन भेजा है, फिन वन भेजा है 1801 में, तो यहाँ पर फिन क्या करेगा, एक सीक्वेंस खा जाएगा तो 1802 भेजेगा यहाँ पर, ठीक है, कि अब मैं जो डाटा रिसीव करूंगा अगर आपको भरना है तो 1802 वाला भेजना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या करेगा, बस इतना ही डाटा भेजेगा। तो यहाँ पर Termination हो गया। इसने Termination के लिए रिक्वेस्ट मांगी, ठीक है, इसने रिस्पॉन्स किया कि मैं भी टर्मिनेट करना चाहता हूँ, और यहाँ पर इसने बोल दिया ठीक है, मैंने आपका जो Termination का आपने भेजा था वो एक्नॉलेजमेंट मैंने रिसीव कर लिया, अब Termination हो जाएगा आपका, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। तो ये था आपका कनेक्शन कैसे बनता है और Termination कैसे होता है। तो तीनों फेज हम लोग जान चुके हैं कि स्टेबलाइज कैसे होगा कनेक्शन, डाटा कैसे ट्रांसफर होगा और टर्मिनेट कैसे होगा, ठीक है। जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आपसे करना चाहूँगा। यहाँ पर हमारा एक और चैनल है CS Geeks के नेम से, जहाँ पर मैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और फ्रेमवर्क्स में वीडियो बनाते रहता हूँ। अगर आप हमारी playlist में चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और फ्रेमवर्क्स पे वीडियो मिल जाएंगी। अगर आपको कोडिंग में इंटरेस्ट है तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching, good bye, take care.